हेलो दोस्तों, welcome to result Guru channel. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम रोज़ ग्यारह बजे यहाँ लाइव होते हैं biology के लिए, तो जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लें ताकि आज का लेक्चर हम शुरू कर सकें। यस निशा गुड मॉर्निंग बेटा, Ayesha good morning, Shailaja good morning. आज क्लासेस है? यस बेटा आज क्लास है। Nisha where are you? Okay I am here. Skill tech good morning बेटा, good morning, very good morning to all of you. चलो तो जल्दी से सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैंने आपको बताया था कि हम ला नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं। हम नेक्स्ट क्लास में एक बहुत अच्छी रिवीजन करने वाले हैं टॉपिक वाइज। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो हमने किसके बारे में बात करनी है, animal kingdom के बारे में बात करनी है। और animal kingdom में सबसे पहले हम बात करेंगे कौन से फाइलम की, पोरीफेरा की। Good morning Shivangi, good morning. चलो तो शुरू कर लेते हैं। मैं फटाफट से आपको थोड़ा सा क्विक रिवीजन दे देती हूँ पोरीफेरा के बारे में। तो सबसे पहला फर्स्ट फाइलम जिसे हम बोलते हैं फाइलम पोरीफेरा। पोरीफेरा पोरीफेरा ये animal kingdom का पहले प्रोटोजोअन तो हम बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ पढ़ लेते हैं, उसके बाद जो सबसे पहला फाइलम आता है वो कौन सा आता है, पोरीफेरा आता है। पोरीफेरा में हर फाइलम के नाम से आपको पता चल रहा है कि वो क्या क्या उसके कैरेक्टरिस्टिक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं, यहाँ पे अगर मैं पोरीफेरा की बात करूं तो पोरी, पोरी मीन्स मतलब पोर्स, फेरा मीन्स जो पोर्स को बियर करता है, बियरर। जो पोर्स को बियर करेगा वो कौन होगा, पोरीफेरा होगा। बहुत ध्यान से सुनना, आज की क्लास में आपको पोरीफेरा से अगर कोई क्वेश्चन आता है ना तो आप कोई भी गलत नहीं करोगे, ये मेरी गारंटी। अगर आपने ये ये वाली क्लास, रिवीजन वाली क्लास प्रॉपर सुन ली तो ठीक है। अगर मैं बात करूं पोरीफेरा की तो पोरीफेरा कौन है, जो पोर्स बियर करते हैं वो पोरीफेरा है। अब अगर हम बात करें कि इसकी स्टडी को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं पोरीफेरा की स्टडी को? यस रजनीश सुमन, हाय बे, हाय बेटा, हेलो, कैसे हैं आप? Banke Bihari good morning, good morning, very good morning. चलो तो मैंने आपसे क्या क्या पूछा, मैंने आपसे पूछा कि जो पोरीफेरा है उसकी स्टडी को क्या कहते हैं, कौन बताएगा? यस, पोर बियरिंग एनिमल्स होते हैं, इन इन एनिमल्स के बीच में, इन एनिमल्स के स्किन पे क्या प्रेजेंट है, पोर्स प्रेजेंट है, ठीक है। चलो अब जल्दी से मेरे को आगे बता दो कि इसकी स्टडी को आप क्या कहते हो। इसकी स्टडी को हम कहते हैं पैराजोलॉजी। क्या बोलते हैं इसकी स्टडी को? बोलते हैं पैराजोलॉजी। सबसे पहले, सबसे पहला साइंटिस्ट कौन था जिसने ये वर्ड दिया था पोरीफेरा? कौन था सबसे पहला, कौन साइंटिस्ट जिसने ये टर्म दी थी पोरीफेरा?
किसने दी थी? एक साइंटिस्ट थे ग्रांट, जिन्होंने ये टर्म दी थी पोरीफेरा। ठीक है, अब नेक्स्ट अगर मैं बताऊं कि पोरीफेरा का वो साइंटिस्ट बताओ, इन्होंने तो टर्म दिया था पोरीफेरा, अब वो साइंटिस्ट बताओ या वो जूलॉजिस्ट बताओ जिसने क्या बताया था कि जो पोरीफेरन्स हैं वो क्या है, वो प्लांट नहीं है, उनका नेचर कैसा है, एनिमल जैसा है। यस, आप साइंटिस्ट बताओ जिन्होंने ये बताया था कि वो उनका एनिमल नेचर है, एनिमल नेचर है, वो प्लांट्स नहीं है, है सेसाइल, एक जगह खड़े रहते हैं, लेकिन उनका, लेकिन उनका नेचर कैसा है, एनिमल जैसा है। Yes yes Robert Grant, very good. तो एनिमल नेचर ऑफ स्पॉन्जेस किसने बताया था कि इनका जो नेचर है वो एनिमल नेचर का है? यस, कौन बताएगा? जॉन एलिस। किसने दिया था? जॉन एलिस ने दिया था। जॉन एलिस ने बताया था, सबसे पहले बताया था कि जो स्पॉन्जेस होते हैं वो कैसे इन नेचर है, वो एनिमल के, एनिमल जैसे हैं, प्लांट्स जैसे नहीं है। अगर यहाँ पे, अगर वो सेसाइल है मतलब एक जगह खड़े रहते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो क्या है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो प्लांट्स हैं, उनका नेचर कैसा है, एनिमल जैसा है। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक की। ये तो था इसका जनरल इंफॉर्मेशन, अब हम बात करते हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक की। कैरेक्टरिस्टिक में सबसे पहले, सबसे पहला कैरेक्टर क्या आता है कि ये असिमेट्रिकल इन नेचर है। कैसे हैं? असिमेट्रिकल है, इनमें कोई सिमेट्री नहीं है, ना तो ये बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं ना ये रेडियल सिमेट्री शो करते हैं। अगर इनको कट करो तो इनकी कोई सिमेट्री नहीं शो होती। ठीक है, दूसरी चीज, ये कैसे होते हैं? मोस्टली मराइन होते हैं। मोस्टली कैसे होते हैं? मेराइन होते हैं। ज्यादातर कैसे हैं? मेराइन वाटर में मिलते हैं, लेकिन जो फ्यू फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं, फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं। कौन सा? स्पॉन्जिलिया है ना, फ्रेश वाटर में मिलता है। डेस्मो, डेमोस्पॉन्जी जो होते हैं वो थोड़े कहाँ पे मिलते हैं? फ्रेश वाटर में मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, ये ज्यादातर सॉलिटरी होते हैं, सॉलिटरी भी होते हैं और कॉलोनियल भी होते हैं, मतलब अकेले भी रहते हैं और कॉलोनी में भी रहते हैं। ठीक है, कॉलोनियल भी होते हैं और सॉलिटरी भी होते हैं। कौन से होते हैं सॉलिटरी? यस, सॉलिटरी कौन से होते हैं? जो अकेले रहते हैं। कौन से होते हैं? स्काइफा, साइकॉन, है ना। और कॉलोनियल कौन से होते हैं? ल्यूकोसोलेनिया। ये कैसे हैं? ये कॉलोनी फॉर्म करके रहते हैं। ठीक है, फ्रेश वाटर और मराइन वाटर दोनों में होते हैं। नेक्स्ट, इनका ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा है? कैसा ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है? ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, मल्टी सेलुलर, सेलुलर लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, सेल पे ही पूरी बॉडी टिकी हुई है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। सारे के सारे फंक्शन कौन परफॉर्म कर रहा है? एक सेल परफॉर्म कर रहा है। क्लियर है इतनी बात? नेक्स्ट, अगर हम इसके जर्म लेयर की बात करें, जर्म लेयर।
वैसे इसको कई जगह लिखा होता है कि ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। कैसे होते हैं? डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। लेकिन ये एनिमल्स जो होते हैं ये ट्रू डिप्लोब्लास्टिक नहीं होते, ट्रू डिप्लोब्लास्टिक नहीं होते। क्यों? दो, दो लेयर्स तो प्रेजेंट होती है, लेकिन इनकी दो लेयर्स कैसी होती है, इनकी बॉडी में जो लेयर्स होती हैं वो कैसी होती हैं, ये देखो, आउटर लेयर, आउटर लेयर और दूसरी कौन सी होती है, इनर लेयर। जो आउटर लेयर है वो कौन सी होती है, पिनाकोडर्म। उसको क्या बोलते हैं, पिनाकोडर्म्स। जो आउटर लेयर होती है उसको क्या बोलते हैं, पिनाकोडर्म। और जो इनर लेयर होती है उसको क्या बोलते हैं, क्वानोडर्म, क्वानोडर्म। ये क्वानोडर्म्स किसके बने होते हैं, क्वानोसाइट्स के बने होते हैं, क्वानोसाइट्स के बने होते हैं। और पिनाकोडर्म्स किसके बने होते हैं, पिनाकोसाइट्स के बने होते हैं, पिनाकोसाइट्स के बने होते हैं। इसकी जो लेयर होती है बाहर वाली कौन सी होगी, पि-, पिनाकोडर्म, और अंदर वाली कौन सी होगी, क्वानोडर्म्स होगी। ठीक है, नेक्स्ट, नहीं बेटा लेफ्ट हैंडेड नहीं हूं। ठीक है, अगर इन दोनों के बीच के गैप की बात करें तो इसमें असेलुलर, असेलुलर जिलाटेनियस मैट्रिक्स पाया जाता है। अगर मैं इन दोनों के बीच की बात करूं, ये आपका बाहर वाली लेयर कौन सी हो गई, बाहर वाली लेयर्स हो गई क्वानोसाइट्स, क्वानोडर्म, और अन-, ये वाली लेयर हो गई पिनाकोडर्म्स। और इसके बीच में, इसके बीच में एक जिलेटेनियस मैट्रिक्स पाया जाता है जो असेलुलर इन नेचर होता है, उसको हम कहते हैं मीजो, क्या कहते हैं, कौन बताएगा, मीजोकाइम या मीजोहिल, मीजोहिल, मीजोकाइम या मीजोहिल। इसके बीच में जो ये जिलेटेनियस स्ट्रक्चर पाया जाता है, जो जिलेटेनियस मैट्रिक्स पाया जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, मीजोकाइम बोलते हैं या मीजोडर्म बोलते हैं, अ, मीजो, सॉरी, मीजोकाइम बोलते हैं या मीजोहिल बोलते हैं। क्लियर है इतनी बात? अब नेक्स्ट अगर मैं हम बात करें, ये तो हो गई इसके, आ, किसकी, जर्म लेयर की बात। अगर हम बात करें इसके कैविटी की, कैविटी की, तो इसके अंदर कैसी कैविटी पाई जाती है? अगर हम बात करें इसके कैविटी की, तो इसके अंदर एक स्पॉन्जोसील पाया जाता है। क्या पाया जाता है? स्पॉन्जोसील पाया जाता है। आपने देखा ये ऐसा स्ट्रक्चर है। ये वाला जो लेयर है ये कौन सी है? ये लेयर है क्वानो, क्वानोडर्म की, क्वानोडर्म लेयर है, सॉरी ये वाले क्वानोडर्म है, बाहर अंदर वाली, बाहर वाली कौन सी है? पिनाकोडर्म है, पिनाकोडर्म है। इसके बीच में ये जो जगह है ये किससे फिल्ड है? मेसेनकाइम से, मेसेनकाइम से। अब ये वाली जो एरिया है, ये वाला जो एरिया है, इसको हम क्या बोल रहे हैं? स्पॉन्जोसील बोल रहे हैं, स्पॉन्जोसील बोल रहे हैं। और स्पॉन्जोसील को और क्या बोलते हैं? स्पॉन्जोसील को और क्या बोलते हैं? पैरागैस्ट्रिक कैविटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पैरागैस्ट्रिक कैविटी।
Good morning Alka Rai, good morning. क्या बोलते हैं स्पॉन्जोसील को और क्या बोलते हैं? पैरागैस्ट्रिक कैविटी बोलते हैं। ये पैरागैस्ट्रिक कैविटी इन यहाँ पे जो सेल्स प्रेजेंट है उससे लाइंड होते हैं। तो यहाँ पे जो सेल्स प्रेजेंट है वो कौन से सेल है? क्वानोसाइट सेल है। किस, कौन से सेल है? क्वानो, क्वानोसाइट सेल से ये क्या होती है? लाइंड होती है ये वाली कैविटी। ये जो सेल्स होते हैं ये कैसे होते हैं? फ्लैजिलेटेड होते हैं। इसमें क्या प्रेजेंट होता है? फ्लैजेला प्रेजेंट होता है। इनके सेल ऐसे होते हैं, यहाँ पे एक फ्लैजेला प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो आ, इसके अंदर कौन सी कैविटी प्रेजेंट है? स्पॉन्जोसील प्रेजेंट है, पैरागैस्ट्रिक कैविटी भी बोलते हैं इसको हम। पैरागैस्ट्रिक कैविटी किससे लाइंड है? कौन से सेल से लाइंड है? तो ये कौन से सेल से लाइंड है? ये फ्लैजिलेटेड लाइन सेल से लाइंड है। और इस फ्लैजिलेटेड सेल्स को आप और क्या बोलते हो? आप और बोलते हो कॉलर सेल। यस, क्या पूछ रहे हो? पैरागैस्ट्रिक कैविटी, यस, हाँ, उसको क्या बोलते हैं? चलो नेक्स्ट, अब तो बात हो गई कैविटी की, ठीक है। कैविटी के बाद अगर मैं बात करूं, डाइजेशन इंट्रासेलुलर है, नो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है, ठीक है। चलो अगर अब हम बात करें, ये तो बात हो गई किसकी, नेक्स्ट, नेक्स्ट कैविटी के बारे में। आपने देखा कि इसके जो सारे सेल्स हैं किससे लाइंड है? क्वानोसाइट से लाइंड है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें नेक्स्ट इसके कैरेक्टरिस्टिक की, collar cells, yes, water vascular system present होता है यहाँ पे। वाटर वेस्कुलर नहीं, water canal system, water canal system present होता है इसके अंदर। बॉडी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? Water canal system. Water vascular system कहाँ पे प्रेजेंट था? एकाइनोडर्म में। लेकिन यहाँ पे कौन सा कैनाल सिस्टम प्रेजेंट होता है? ये कैनाल सिस्टम क्या काम करता है? ये कैनाल सिस्टम रेस्पिरेशन भी करता है, क्या करता है? रेस्पिरेशन भी करता है, डाइजेशन भी करता है, रेस्पिरेशन भी करता है, डाइजेशन भी करता है और एक्सक्रीशन में भी हेल्प करता है। और किस में हेल्प कर रहा है? एक्सक्रीशन में भी हेल्प करता है। ये वाटर, वाटर कैनाल सिस्टम इसको किस में हेल्प करता है? रेस्पिरेशन, एक्सचेंज ऑफ गैसेस में भी हेल्प कर रहा है, उस जो खाना अंदर जा रहा है इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है उसके डाइजेशन में भी हेल्प कर रहा है और वेस्ट मटेरियल को एक्सक्रीट आउट करने में भी हेल्प कर रहा है, ठीक है, क्लियर है। अगर हम इसकी बॉडी की बात करें, अगर हम इसकी बॉडी की बात करें तो इसकी बॉडी कैसी होती है? पोरस होती है, पोर्स प्रेजेंट होता है इसकी बॉडी में। दो तरह के पोर्स प्रेजेंट होते हैं, एक little pores, little pores, many little pores, बहुत सारे लिटिल पोर्स प्रेजेंट होते हैं और one large pore, one large pore. जो बहुत सारे लिटिल पोर्स होते हैं उसको हम कहते हैं ऑस्टिया। क्या कहते हैं? ऑस्टिया। और एक लार्ज पोर को हम क्या कहते हैं? ऑस्क्यूलम।
ऑस्टिया से पानी अंदर जा रहा है, पानी अंदर जा रहा है, तो यहाँ से क्या होता है, इनलेट होता है किसका, वाटर का। और यहाँ से आपके एक्सक्रीट मटेरियल के साथ वाटर कहाँ जा रहा है, बाहर जा रहा है। तो ये क्या करता है, आउटलेट है किसका, वाटर का। इसकी बॉडी के अंदर ये देखो, इसकी बॉडी ऐसी थी, इसकी बॉडी में यहाँ पे जो पोर्स प्रेजेंट होते हैं उनको हम कहते हैं ऑस्टिया, और ये जो बाहर निकलने वाला पोर है इसको हम कहते हैं ऑस्क्यूलम। ये एक लार्ज पोर है, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। चलो अब देखते हैं एट्थ, इसका डाइजेशन। इसका डाइजेशन, तो डाइजेशन कैसा होता है इसका, इंटरसेलुलर होता है, इंटरसेलुलर डाइजेशन होता है। यहाँ पे कैसा डाइजेशन है, इंटरसेलुलर। सेल के अंदर क्या होगा, डाइजेशन होगा। इतनी बात क्लियर है। यहाँ पे जो डाइजेशन में सेल्स काम करते हैं वो कौन कौन से हैं, एक तो कोएनोसाइट्स, एक तो कोएनोसाइट्स हैं और एक एमीबोसाइट्स हैं, और एमीबोसाइट्स दोनों पार्शियली क्या करते हैं, खाने को डाइजेस्ट करते हैं। कौन कौन से, कोएनोसाइट्स और अमीबोसाइट्स। क्लियर है इतनी बात, डाइजेशन क्लियर हो गया। चलो नेक्स्ट, अगर हम इसके रेस्पिरेशन की बात करें तो इसका रेस्पिरेशन कैसे होता है, आपने देखा कैनाल सिस्टम से रेस्पिरेशन होता है, लेकिन एक्सचेंज ऑफ गैसेस किससे हो रहे हैं, जनरल बॉडी सरफेस से हो रहे हैं, बॉडी सरफेस से। इसका जो डाइजेशन रेस्पिरेशन है वो कहाँ से हो रहा है, बॉडी सरफेस से हो रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसकी एक्सक्रीशन की, एक्सक्रीशन की तो ये कौन से एनिमल है, एक्सक्रीशन भी ऑस्कुलम से बाहर जा रहा है, लेकिन इसका अगर मैं बात करूं एक्सक्रीशन क्या एक्सक्रीट आउट निकालते हैं, तो अमोनोटेलिक है, अमोनोटेलिक है और ऑस्कुल, ऑस्कुलम से इसका क्या हो रहा है, एक्सक्रीशन हो रहा है, ठीक है। अगर हम इसके सेक्सेस की बात करें तो इसके सेक्सेस क्या है, ये बाइसेक्सुअल है, बाइसेक्सुअल है, हर्मेफ्रोडाइट है, दोनों हर्मेफ्रोडाइट है, दोनों सेक्सेस एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर पाए जाते हैं, बाइसेक्सुअल है, ठीक है। क्लियर है इतनी बात, बाइसेक्सुअल है, ये वाली बात क्लियर होगी। एक्सक्रीशन कैसे। अगर आप बात करें रिप्रोडक्शन की, रिप्रोडक्शन की, चलो रिप्रोडक्शन थोड़ा डिटेल में देखते हैं। पहले बात कर लेते हैं किसकी, ये फूड कैसे रिजर्व करता है। फूड रिजर्व, फूड रिजर्व करने के लिए कौन से साइट होते हैं, कौन बताएगा, कौन से सेल प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर फूड को रिजर्व करने के लिए, थीसोसाइट्स। कौन से सेल्स होते हैं, थीसोसाइट। और अगर हम बात करें, अगर हम बात करें किसकी, वाटर कैनाल सिस्टम की, वाटर कैनाल सिस्टम की, तो तीन तरह के सिस्टम देखने को मिलते हैं। अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे तीनों टाइप के, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं किसकी, एस्कॉन की, ल्यूकॉन की, साइकॉन की, साइकॉन की और ल्यूकॉन की। तीन टाइप के सिस्टम आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म कौन सी होती है, सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म कौन सी होती है, एस्कॉन। किसमें देखने को मिलती है, ल्यूकोसोलेनिया, Leucosolenia. Yes Sudha, good after, good morning बेटा, good morning. Yes, thecosite is correct, very nice. आपको इतनी बात क्लियर हो रही है, इतनी बात क्लियर हो रही है कि कैनाल सिस्टम कितने पाए जाते हैं? तीन। एस्कॉन को, एस्कॉन में सिंपलेस्ट ये कहाँ पे मिलता है? ल्यूकोसोलेनिया। ये इससे थोड़ा complex, little bit complex, little bit complex कौन सा? साइकॉन वाला। किसमें देखने को मिलता है? साइकॉन में और ग्रैंचिया में, स्काइफा में और ग्रैंचिया में, ठीक है। ये मोर कॉम्प्लेक्स, ये कैसे है? मोर कॉम्प्लेक्स, बहुत कॉम्प्लेक्स है या फिर हाईली कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है कौन कौन से? स्पॉन्जिलिया, जो हमें कहाँ पे मिलता है? फ्रेश वाटर में मिलता है। स्पॉन्जिलिया कहाँ पे मिलता है? फ्रेश वाटर में मिलता है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल है इसका यूस्पॉन्जिया। यूस्पॉन्जिया क्या कहते हैं यूस्पॉन्जिया को? बाथ स्पॉन्ज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बाथ स्पॉन्ज भी बोलते हैं। ल्यूकॉन टाइप का जो कैनाल सिस्टम होता है ये एडल्ट में अलग होता है और लार्वा में अलग होता है। मतलब स्पॉन्जिला और अगर you Spongilla की बात करें तो you Spongilla के एडल्ट में, एडल्ट में तो ल्यूकॉन ल्यूकॉन टाइप का ही पाया जाएगा, लेकिन अगर इनमें बात करें लार्वा में कौन सा आ, सिस्टम पाया जाता है, कौन सा कैनाल सिस्टम पाया जाता है, तो उसको कहते हैं रेगॉन। ये भी याद रखना, कई बार पेपर में पूछा गया। रेगॉन टाइप का इनका सिस्टम जो है किसमें पाया जाता है? लार्वा में पाया जाता है। एडल्ट में तो आपको ल्यूकॉन ही मिलेगा, लेकिन इनके लार्वल फॉर्म में रेगॉन पाया जाता है, वो इसकी थोड़ी सी एडवांसमेंट है, होता बिल्कुल सेम है, लेकिन रेगॉन की एडवांसमेंट क्या है? ल्यूकॉन है, ठीक है। क्लियर है? मैम फिजिक्स और Chemistry की क्लासेस नहीं लेंगी क्या? यस बेटा, मैं कल से शुरू कर रही हूँ आपका पूरा का पूरा tgt pgt टीजीटी साइंस का, ठीक है, टीजीटी साइंस। क्लियर है इतनी बात? चले नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव, नेक्स्ट टॉपिक पे चले। चलो अब हम बात करते हैं इसके रिप्रोडक्शन की। किसकी बात कर रहे हैं? रिप्रोडक्शन की। रिप्रोडक्शन इसमें दो तरह का होता है, कौन कौन सा? एक असेक्सुअल और एक सेक्सुअल। रिप्रोडक्शन कितने तरीके से देखा जाता है? दो तरीके से देखा जाता है, कौन सा? एक सेक्सुअल और एक असेक्सुअल, ठीक है। अगर हम असेक्सुअल की बात करें तो असेक्सुअल में दो तरह से, कैसे? एक फ्रैगमेंटेशन से, एक फ्रैगमेंटेशन से और दूसरा बडिंग से, दूसरा बडिंग से। एक मिनट, एक फ्रैगमेंटेशन से और दूसरा आपका किससे? बडिंग से। क्लियर है इतनी बात? राइट, बट फिजिक्स और Chemistry का पूछ रहा था बेटा। टीजीटी साइंस में आपको फिजिक्स Chemistry भी मैं ही पढ़ाऊंगी, ठीक है, टीजीटी साइंस में। अगर हम फ्रैगमेंटेशन और बडिंग में बात करें, असेक्सुअल में हम बात करें तो रिप्रोडक्शन किससे होता है? फ्रैगमेंटेशन से भी होता है और बडिंग से भी होता है, ठीक है। बडिंग में, फ्रैगमेंटेशन में तो आपने देखा कि जो स्टेम सेल्स होते हैं या टोटीपोटेंट सेल्स होते हैं जो वो क्या कर लेते हैं, इसको तोड़ देते हैं और एक न्यू ऑर्गेनिज्म फॉर्म कर लेते हैं। लेकिन बडिंग में दो, बडिंग में भी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे इंटरनल, इंटरनल बडिंग देखी जाती है। कैसी बडिंग देखी जाती है? इंटरनल, मतलब इसके अंदर बडिंग होगी, इसके अंदर बडिंग होगी, उसको हम कहते हैं इंटरनल बडिंग। और इस ये ऐसे में जो बर्ड्स फॉर्म होते हैं उसको हम कहते हैं गेम्यूल। सुना है ना सबने, गेम्यूल। और एक एक्सेप्शन भी है इसका, इसका एक एक्सेप्शन भी है कि इंटरनल बडिंग एक्सोजिनस मतलब एक्सटर्नल बडिंग भी देखने को मिलती है इसमें। किसके अंदर, कौन बताएगा, कौन बताएगा एक्सोजिनस बडिंग किसके अंदर होती है? ल्यूकोसोलेनिया, ल्यूकोसोलेनिया। बाकी सब में आपको गेम्यूल फॉर्मेशन दिखेगा, गेम्यूल बनते हैं इसमें, इंटरनल बडिंग होती है, ठीक है। लेकिन ल्यूकोसोलेनिया में क्या देखने को मिलता है, बाहर बडिंग होती है, एक्सोजिनस होता है ये, ठीक है, क्लियर है। अगर मैं असेक्सुअल की बात करूं तो असेक्सुअल में यहाँ पे सेक्स, सेक्स फॉर्म्ड होता है, सेक्स सेल फॉर्म्ड होता है, सेक्स सेल फॉर्म्ड होते हैं बाय कौन, यहाँ पे कौन सा, कौन से सेल्स हैं जो सेक्स, सेक्स सेल्स फॉर्म करते हैं, तो उसको कहते हैं आर्चियोसाइट्स। आर्चियोसाइट्स, आर्चियोसाइट्स किसमें हेल्प करते हैं, आप याद रखना, आर्चियोसाइट्स किसमें, थीसोसाइट्स आपने पढ़ लिया, थीसो, एमीबोस, सबसे पहले पढ़ा एमीबोसाइट्स, किसमें हेल्प कर रहा था, डाइजेशन में। दूसरा आपने पढ़ा थीसोसाइट्स, किसमें हेल्प कर रहा था, फूड को रिजर्व करने में। तीसरा आपने पढ़ लिया आर्कियोसाइट्स, जो किसमें हेल्प कर रहा है, सेक्स सेल फॉर्म करने में हेल्प कर रहा है, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए जो सेक्स फॉर्म्ड होते हैं, सेक्स सेल फॉर्म्ड होते हैं फीमेल और मेल, वो कौन, uh, कौन प्रोड्यूस कर रहा है, आर्चियोसाइट्स प्रोड्यूस, ठीक है। Yes, Leucosolenia is correct, very nice. Deepak Tanwar, Shivangi, Nisha, very good बेटा, वेरी नाइस। चलो नेक्स्ट, अब तो ये बात हो गई रिप्रोडक्शन की, अब बात करते हैं इसके फर्टिलाइजेशन की। फर्टिलाइजेशन कैसा होता है? यस, कैसा होता है फर्टिलाइजेशन? आर्चियोसाइट्स, यस, ठीक है। फर्टिलाइजेशन इसमें कैसा होता है? इंटरनल होता है। कैसा फर्टिलाइजेशन है? इंटरनल है, अंदर फर्टिलाइजेशन होता है। डेवलपमेंट कैसा होता है?
डेवलपमेंट कौन बताएगा? इसमें लार्वा फॉर्म होता है तो कैसा डेवलपमेंट है? इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है क्योंकि इसमें लार्वा फॉर्म्ड होता है। क्या फॉर्म्ड होता है? लार्वा फॉर्म्ड होता है। क्लियर है इतनी बात? लार्वल फॉर्म भी प्रेजेंट होती है, इसीलिए ये क्या है? इनडायरेक्ट क्या है? डेवलपमेंट है। अब अगर हम बात करें स्पॉन्जेस की, स्पॉन्जेस में तीन तरह के लार्वा पाए जाते हैं। यहीं पे ही हम बहुत सारी चीजें कवर करते जा रहे हैं, ठीक है। रिवीजन है, रिवीजन तो ऐसे ही होगा ना जिसमें आपको डिटेलिंग नहीं, मतलब इतना नहीं बताना है, लेकिन आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू जितना बताना है, ठीक है। अगर मैं बात करूं इसके डेवलपमेंट की, तो जो लार्वा फॉर्म्ड होता है वो कितने तरीके से फॉर्म, कितने तरीके का फॉर्म होता है? कौन कितने तरीके का फॉर्म होता है? तीन तरीके का। कौन कौन सा लार्वा? एक होता है पेरेन्काइमुला, पेरेन्काइमुला, एम्फीब्लास्टुला, एम्फीब्लास्टुला, ये तो दोनों सबको पता है। तीसरा बता दो, सीलियोब्लास्टुला। कौन सा? सीलियोब्लास्टुला। तो कितने, yes, free, free swimming ciliated larva होता है, पेरेन्काइमुला, एम्फीब्लास्टुला और सीलियोब्लास्टुला। तीन आपको क्या मिल गए? तीन फॉर्म्स मिल गई किसकी? लार्वल की, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूं तो जो लार्वल फॉर्म होती है, यहाँ पे लार्वल फॉर्म होती है वो कैसी होती है? मोटाइल होती है, क्योंकि यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है? सीलिया प्रेजेंट होता है इनके लार्वा पे, सिलिएटेड होते हैं पेरेन्काइमुला, ठीक है। लेकिन इसकी एडल्ट फॉर्म जो होती है, एडल्ट फॉर्म वो कैसी हो जाती है? सिसाइल हो जाती है। वो तो मूवमेंट नॉन मोटाइल है, ये कैसे है? नॉन मोटाइल है, जबकि लार्वल स्टेज कैसी है? मोटाइल है। क्लियर है इतनी बात? तो फर्टिलाइजेशन भी क्लियर हो गया, डेवलपमेंट भी क्लियर हो गया, रिप्रोडक्शन भी क्लियर हो गया कि कैसे होता है, सेक्सुअली भी होता है, सेक्सुअली भी होता है, ठीक है। अब आते हैं इसके क्लासिफिकेशन पे। किस पे आते हैं? क्लासिफिकेशन। ये इंपॉर्टेंट है, यही याद हो जाएगा। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब मैं अगर इसकी बात करूं तो इसके ऑन द बेसिस ऑफ, अच्छा एक टॉपिक रह गया यहाँ पे, यहाँ पे स्केलेटल सिस्टम का टॉपिक रह गया कि इसके अंदर, चलो यहीं बता देती हूँ। सबसे पहले एक बात जान लो, स्केलेटल सिस्टम भी प्रेजेंट होता है। इसमें क्या प्रेजेंट होता है? Skeletal system, skeletal system present होता है। ये स्केलेटल सिस्टम डिफरेंट टाइप्स का होता है। कितना होता है? Different types. कैसे? आपने देखा था पिनाकोडर्म और एक्टोडर्म, कोएनोडर्म्स के बीच में, ये पिनाकोडर्म्स और एक्टोडर्म के बीच में क्या था? मीजोकाइम था। यहाँ पे मीजोकाइम था, मीजोकाइम। मीजोकाइम में स्केलेटल सिस्टम प्रेजेंट होता है। कैलकेरियस होता है, जिस जो किससे बना होता है? कैल्शियम से बना होता है। स्पिक्यूलर होता है, सिलेशियस होता है।
कौन सा होता है? एक तो कैलकेरियस हो जो किससे बना हुआ है? कैल्शियम से बना हुआ है। दूसरा सिलेशियस होता है जो किससे बना हुआ है? सीलिया से बना हुआ है, सिलिकॉन से बना हुआ है, ठीक है। तीसरा स्पॉन्जिन फाइबर प्रेजेंट होते हैं। स्पॉन्जिन फाइबर किसका बना होता है? प्रोटीन का बना होता है, ठीक है। यस बेटा, अभी उस पर भी आ रही हूँ। स्क्लेरोब्लास्ट बनाते हैं, यस वेरी नाइस। स्पॉन्जोसी, ये, ये कॉन्ड्रो, कॉन्ड्रोब्लास्ट, ये स्क्लेरोब्लास्ट और ये स्पॉन्जोब्लास्ट, ठीक है। चलो नेक्स्ट, तो डिफरेंट टाइप्स का स्केलेटल सिस्टम प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, यस कैल्सोब्लास्ट, सीलियोब्लास्ट और स्पॉन्जोब्लास्ट। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो इनका जो क्लासिफिकेशन है, इनका जो क्लासिफिकेशन है, क्लासिफिकेशन है वो on the basis of, on the basis of skeletal system. कैसा स्केलेटल सिस्टम पाया जाता है किसी स्पॉन्ज के अंदर, उस वो उसको क्या करता है, क्लासिफाई करता है, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? आपने क्या बोला मैंने कि skeletal system, different different skeletal system दिख गया आपको, कोई कैलकेरियस है, कोई सिलेशियस है, कोई स्पॉन्जिन फाइबर है। अब इसका क्लासिफिकेशन इसी के बेसिस पे होता है कि कौन सा स्केलेटल सिस्टम प्रेजेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम इसके क्लासिफिकेशन की बात करें, क्लासिफिकेशन की बात करें तो सबसे पहले आते हैं कैल्सी स्पॉन्ज। कौन आते हैं? कैल्सी स्पॉन्ज। दूसरे आते हैं हाइला, हाइला स्पॉन्ज या हेक्सा, हेक्सा एटनिनिलेडा, और तीसरे आते हैं डेमोस्पॉन्जे, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? अब कैल्सी स्पॉन्ज नाम से ही समझ में आ रहा है, इसका स्केलेट, ये सारे के सारे मराइन होते हैं। कैसे होते हैं? सारे मराइन होते हैं, ऑल आर मराइन। यहाँ पे भी ऑल आर मराइन, लेकिन जो डेस्मोस्पॉन्ज होते हैं वो फ्यू मराइन होते हैं और few fresh water, few fresh water भी होते हैं और मराइन तो होते ही हैं, ठीक है। कैल्सी स्पॉन्ज की अगर मैं बात करूं तो कैल्सी स्पॉन्ज क्या है, क्या क्या पता चल रहा है आपको कि यहाँ पे जो स्पिक्यूल्स प्रेजेंट है, स्पिक्यूल्स प्रेजेंट है वो किसके बने हुए हैं? कैल्शियम के बने हुए हैं। स्पिक्यूल्स ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ये किसका बना हुआ है? ये कैल्शियम का बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे जो टाइप प्रेजेंट होगा किसका, कौन सा टाइप प्रेजेंट होगा, मैं इधर हो जाती हूँ आपको दिखेगा नहीं, कौन सा टाइप प्रेजेंट होगा? Ascon type, ascon type canal system present होगा।
ठीक है, क्लियर है इतनी बात। अब हम आगे चलते हैं हाइला पे या हेक्सा एक्टिनलिडा पे चलते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूं तो यहाँ पे जो स्पिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, स्पिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं वो कैसे होते हैं, सिक्स रेड होते हैं, मतलब यहाँ पे सिक्स रेज प्रेजेंट होती है, one two three, one two three four five six seven, ये तो एट हो गई, वन टू और थ्री। ऐसे ही कितने होते हैं, सिक्स रेड स्पिक्यूल प्रेजेंट होता है, जो किसका बना होता है, सिलिकॉन का बना होता है। ठीक है, और ये क्या होते हैं, कौन बताएगा, इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल क्या है, इसमें एस्कॉन और साइकॉन दोनों टाइप के पाए जाते हैं, इसमें भी एस्कॉन और साइकॉन दोनों पाए जाते हैं, साइकॉन। लेकिन इसमें ये वाले कौन से हैं, ये लार्जेस्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, लार्जेस्ट हैं। 97% तो कौन से होते हैं, डेमोस्पॉन्जी ही होते हैं। ठीक है, ये किसके बने होते हैं, इसके स्पिक्यूल स्पॉन्जिन फाइबर के बने होते हैं, स्पॉन्जिन फाइबर के बने होते हैं, मतलब कि ये प्रोटीन के बने हुए होते हैं। ठीक है, क्लियर है, इतनी बात क्लियर हो गई कि आपको कैसे कैसे देखने को मिले हैं। और यहाँ पे जो कैनाल सिस्टम होता है वो कौन सा होता है, ल्यूकॉन होता है। ठीक है, क्लासिफिकेशन में तीनों समझ में आ गए, क्लासिफिकेशन में आपको तीनों समझ में आ गए, कैल्सी स्पॉन्ज, हाइला स्पॉन्ज और डेमोस्पॉन्जी। चलो अब नेक्स्ट चलते हैं। यस शिवांगी, बिल्कुल बिल्कुल, अभी एक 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 एग्जाम्पल पे आते हैं इसके। अब हम इसके बात करते हैं एग्जाम्पल्स की, इसकी बात करते हैं एग्जाम्पल की। सबसे पहले मैं बात करूंगी कैल्सी, कैल्सी स्पॉन्जे की। कैल्सी स्पॉन्जे में सबसे पहला एग्जाम्पल आता है ल्यूकोसोलेनिया। क्या आता है, ल्यूकोसोलेनिया। नेक्स्ट एग्जाम्पल आता है साइकॉन। तीसरा एग्जाम्पल आता है ग्रैंचिया। क्या आता है, ग्रैंचिया। नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट हेक्सा, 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 इसीलिए इसको हेक्सा बोलते हैं क्योंकि सिक्स रेड होते हैं ये, हेक्सा एक्टिनेलिडा, नेलिडा। ये जो होते हैं इसके एग्जाम्पल है यू यूप्लैक्टेला, यूप्लैक्टेला। कौन कहाँ गया भाई यूप्लैक्टेला वाला? यस, यूप्लैक्टेला वाला बच्चा कहाँ गया? वेयर इज यूप्लैक्टेला वाला बच्चा? है, इसको क्या कहते हैं, विनस फ्लावर बास्केट भी बोलते हैं, विनस फ्लावर बास्केट भी बोलते हैं। ये जो यूप्लैक्टेला होता है ये आपने बहुत बार पढ़ा है, मैंने आपको पहले भी बताया है कि जापान में जब वेडिंग होती है, शादी हो रही होती है, तो ये गिफ्ट में देते हैं, क्यों गिफ्ट में देते हैं? क्योंकि यू प्लैक्टेला के अंदर, यू प्लैक्टेला के अंदर कौन रहता है? एक क्रस्टेशियन रहता है, श्रिम्प रहता है, श्रिम्प अरेथ्रोपोडा होता है, क्रस्टेशियन होता है, श्रिम्प रहता है, और ये इसके अंदर लाइफ टाइम रहता है। ये कमेंसलिज्म में रहता है। कैसे रहता है? कमेंसलिज्म में रहता है, और ये लाइफ टाइम इसके अंदर रहता है। तो इसीलिए जापान में वेडिंग में ये गिफ्ट किया जाता है ताकि आप क्या हो सको, सालों साल साथ, हमेशा मरते दम तक साथ निभाने वाला, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है यू प्लैक्टेला, जिसको हम वीनस फ्लावर बास्केट भी बोलते हैं। नेक्स्ट इसका एग्जाम्पल है हाइलोनेम, हाइलोनेमा, हाइलोनेमा, जिसको हम ग्लास रोप के नाम से जानते हैं। इसका कॉमन नेम क्या है? ग्लास रोप, हाइलोनेमा, पतली सी रोप जैसा स्ट्रक्चर होता है। नेक्स्ट है फिरोन, फेरोनोनेमा, फेरोनोनेमा, जिसको जो बाउल शेप्ड होता है, बॉल की तरह ऐसे बाउल शेप्ड होता है, बाउल शेप्ड या बाउल स्पॉन्ज भी बोलते हैं इसको, ठीक है। हेक्सा एक्टिनलिडा में आपने क्या क्या देखा? यू प्लैक्टेला देखा, ये किसके साथ? श्रिम्प के साथ कमेंसलिज्म एसोसिएशन करता है, ठीक है। जापान वेडिंग में इसको गिफ्ट में देते हैं। हाइलोनेमा क्या है? ग्लास रोप है। फेरोनेमा बॉल स्पॉन्ज को कहते हैं, ठीक है। Next third very important, Demospongiae. Demospongiae, Demospongiae में सबसे पहला एग्जाम्पल है स्पॉन्जिला, ठीक है, ओके। पता नहीं कौन बच्चा था जिसने मेरे को ला के देना था, मेरे को मिल नहीं रहा वो बच्चा कहाँ चला गया। कह रहा था मैम मैं आपको जापान से वो गिफ्ट ला के दूँगा, कहाँ गया वो बच्चा? चलो, स्पॉन्जिला किसमें पाए जाते हैं? फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, ठीक है। नेक्स्ट यूस्पॉन्जिया, यूस्पॉन्जिया, यूस्पॉन्जिया क्या है? एक ये बाथ स्पॉन्ज, इसको क्या बोलते हैं? बाथ स्पॉन्ज बोलते हैं, ठीक है। तीसरा किलोना, किलोना क्या होता है? मैंने बहुत बार आपको बताया है किलोना, यस क्रेजी वर्ल्ड है, पता नहीं कहाँ है आजकल, ठीक है। किलोना क्या है? एक बोरिंग स्पॉन्ज है। क्या है? Boring sponge. बोरिंग स्पॉन्ज क्या करता है? ये ऑयस्टर होते हैं ना जिसमें से पर्ल निकलते हैं, वो मोती निकलते हैं, उनको हार्म करता है, उनके, उनके अंदर छेद कर देता है। बोरिंग स्पॉन्ज है ये। खिलौना के इसको क्या कहते हैं? बोरिंग स्पॉन्ज भी बोलते हैं, ठीक है। फोर्थ, ये पर्ल इंडस्ट्रीज के लिए क्या होता है? हार्मफुल होता है क्योंकि ऑयस्टर में छेद कर देता है, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट हिप्पोस्पॉन्जिया, हिप्पो से ही वर्ड समझ में आ रहा है, हॉर्स स्पॉन्जिया कहते हैं इसको, horse Spongia, horse shape like structure होता है, ठीक है। नेक्स्ट चलीना, चलीना इसको कहते हैं dead man's finger, dead man's finger. कभी कभी पहले लोग इसको चेलिना को देख के डर जाते थे, चेलिना को देख के लोग डर जाते थे क्योंकि समुद्रों के अंदर ऐसे हाथ जैसा एक स्ट्रक्चर होता है जिसको कहते हैं चेलिना, जो क्या है, डेड मैन्स फिंगर है, ठीक है। वो कभी-कभी ऐसे ऐसे हाथ जा रहा होता था तो लोगों को लगता था किसी मरे हुए इंसान का हाथ है, लेकिन वो एक्चुअल में क्या होता था, स्पॉन्ज होता, स्पॉन्ज होता था, चेलिना, डेड मैन्स फिंगर, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? तो ये था क्या, किसके बारे में, इनकी क्लासिफिकेशन के बारे में और उनके एग्जाम्पल्स के बारे में, ठीक है। क्लियर है? कोई एग्जाम्पल्स तो नहीं भूलेगा इसके? चलो नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे इसके कैनाल सिस्टम की। किसकी बात करेंगे? कैनाल सिस्टम की। मैंने आपको बताया कितने टाइप का कैनाल सिस्टम होता है, तीन। सबसे पहले वाला क्या कहते हैं, एस्कॉन। एस्कॉन जो सबसे सिंपलेस्ट है, किसमें पाया जाता है, ल्यूकोसोलेनिया में पाया जाता है, ठीक है। ये क्या सिस्टम है, ये सिस्टम है यहाँ पे ऐसे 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 ऐसे, ये सबसे सिंपलेस्ट होता है, ऐसे ऐसे ऐसे। यहाँ पे ये क्या प्रेजेंट है, बाहर में, बाहर वाली लेयर में क्या प्रेजेंट होता है, अभी मैंने आपको बताया पिनाकोडर्म। पिनाकोडर्म में क्या प्रेजेंट है, पिनाकोसाइट्स, पिनाकोसाइट्स। और ये जो अंदर वाली लेयर है ये कौन सी है, कोएनोसाइट्स, कोएनोसाइट्स। और यहाँ पे क्या, कोएनोडर्म में क्या प्रेजेंट है, कोएनोसाइट्स। बीच में जो पोर्स प्रेजेंट है इसको हम कहते हैं ऑस्टिया। क्या कहते हैं, ऑस्टिया। ये क्या थे, स्मॉल पोर्स प्रेजेंट है। और इस वाले को हम क्या कहते हैं, स्पॉन्जोसील या पैरागैस्ट्रिक कैविटी। और यहां से जो पानी बाहर निकलता है इस वाले को कहते हैं ऑस्क्यूलम। तो बड़ा सिंपल सा वो है, पानी कैसे आएगा, अंदर कैसे जाएगा पानी, इनकरेंट, इनकरेंट कैसे होगा ये याद रखना। इनकरेंट कैसे होगा, इनकरेंट वाटर किसके थ्रू होगा, ऑस्टिया के थ्रू अंदर जाएगा पानी। ऑस्टिया के थ्रू कहाँ पे जाएगा, स्पॉन्जोसील में जाएगा, स्पॉन्जोसील में जाएगा। और स्पॉन्जोसील से ऑस्कुलम के थ्रू बाहर निकल जाएगा, ऑस्कुलम के थ्रू कहाँ निकल जाएगा, बाहर निकल जाएगा, आउटसाइड। तो सबसे सिंपलेस्ट है, इसमें कुछ नहीं है, कोई तामझाम नहीं है, है ना। नेक्स्ट आता है, सॉरी नेक्स्ट ब्लैक स्क्रीन पे देख लेते हैं। नेक्स्ट आता है जिसको हम कहते हैं कौन सा, साइकॉन, साइकॉन, साइकॉन टाइप।
ये थोड़ा क्या है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पे क्या होता है, ये आपके पोर्स हैं, यहाँ पे ना इसकी फोल्डिंग्स हो जाती हैं, इनकी क्या हो जाती है, ऐसे करके फोल्डिंग्स हो जाती हैं, बॉडी वॉल की फोल्डिंग्स हो गई। इस बॉडी वॉल की फोल्डिंग होने की वजह से यहाँ पे क्या हो गया, इन बॉडी उसकी फोल्डिंग्स होने की वजह से यहाँ पे कैनाल्स बन गए। ये देखो ऐसे, एक ऐसे जाता है और एक ऐसे जाता है, है ना, एक ऐसे जाता है और एक ऐसे, और यहाँ से एक यहाँ जाएगा, एक यहाँ जाएगा, एक यहाँ जाएगा और एक यहाँ जाएगा, ऐसे जाता है। तो ये वाली जो कैनाल होती है, ये वाली, ये बाहर वाली, बाहर वाली को हम क्या कहते हैं, एक्स करंट, एक्स करंट। और ये जो अंदर वाली है इसको कहते हैं इन करंट, इन करंट। यहाँ पे ये क्या प्रेजेंट है, यहाँ पे तो पोर्स प्रेजेंट है, इसको क्या कहते हैं, पोर्स। क्या है ये, कौन से पोर्स है, ऑस्टिया। ऑस्टिया से पानी कहाँ जाएगा, इन करंट में जाएगा। अब यहाँ पे क्या होता है, इन करंट में होल होते हैं। क्या होता है, यहाँ देखो, यहाँ पे एक होल प्रेजेंट, ओहो पूरा ही मिट गया। इन करंट में क्या होगा, एक होल प्रेजेंट होगा। इन करंट में क्या होगा, एक होल प्रेजेंट होगा। ये वाला होल जो पानी किसमें भेजेगा, एक्स करंट में भेजेगा। तो इन करंट वाले में जो होल होगा उसको हम क्या बोलते हैं, कौन बताएगा, क्या बोलते हैं, एपोपाइल बोलते हैं। एपोपाइल नहीं, प्रोपाइल। क्या बोलते हैं, एपोपाइल बोलते हैं या प्रोपाइल बोलते हैं? यस, कौन बताएगा इसका करेक्ट ऑप्शन? आपने देखा कि जो एक इनकरेंट कैनाल है और एक्स करंट कैनाल को रेडियल कैनाल बोलते हैं, रेडियल। यहाँ एक्स एक्स करंट नहीं, रेडियल कैनाल आती है, ठीक है। तो जो इनकरेंट में पोर्स प्रेजेंट है उसको क्या बोला, कौन बताएगा? प्रोसोपाइल, एपोपाइल थोड़ी, प्रोसोपाइल, यस प्रोसोपाइल। और जो इनकरेंट में यहां से यहां पे पानी जाने के लिए वो है एपोपाइल, एपोपाइल, ठीक है। तो यहां पे पानी कैसे जा रहा है, सबसे पहले पानी कहां जा रहा है, इनकरेंट कैनाल में। इनकरेंट कैनाल में पानी कैसे आ रहा है, किसके थ्रू आ रहा है, ऑस्टिया के थ्रू आ रहा है। किसके थ्रू आ रहा है, ऑस्टिया के थ्रू आ रहा है। फिर इनकरेंट कैनाल में पानी जा रहा है और उसके बाद, सॉरी यहाँ इनकरेंट वाटर है, यहाँ पे, यहाँ पे इनकरेंट ऑफ वाटर हो रहा है। कहाँ जा रहा है, ऑस्टिया से इनकरेंट कैनाल में जा रहा है, इनकरेंट कैनाल में जा रहा है। इनकरेंट कैनाल में क्या लगे हुए हैं, प्रोसोपाइल्स लगे हुए हैं, प्रोसोपाइल लगे हुए हैं, प्रोसोपाइल लगे हुए हैं। प्रोसोपाइल कहाँ पे भेज रहा है, रेडियल कैनाल में भेज रहा है, अंदर वाले कैनाल में भेज रहा है, रेडियल कैनाल में भेज रहा है। फिर रेडियल कैनाल में क्या बने हुए हैं, एपोपाइल लगे हुए हैं, एपोपाइल लगे हुए हैं। एपोपाइल पानी को कहाँ भेज रहा है, बीच में स्पॉन्जोसील में भेज रहा है। कहाँ भेज रहा है, स्पॉन्जोसील में भेज रहा है। और स्पॉन्जोसील से पानी कहाँ आ रहा है, ऑस्कुलम से बाहर आ रहा है। तो ये इसका फ्लो है।
थोड़ा सा क्या है, कॉम्प्लिकेटेड है। किससे? एस्कॉन से। एस्कॉन तो बिल्कुल ही सिंपल था, ऑस्टिया से पानी अंदर जाता था और, अ, स्पॉन्जोसील में जाता, ऑस्कुलम से बाहर निकल जाता था। लेकिन यहाँ पे due to foldings, due to foldings किसकी? बॉडी वॉल की, बॉडी वॉल की फोल्डिंग्स के कारण ये क्या बना रहे हैं? कैनाल बना रहे हैं। कौन कौन सी? एक तो इनकरेंट कैनाल और एक रेडियल कैनाल। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? चलो ये वाली बात भी क्लियर हो गई, एस्कॉन टाइप भी क्लियर हो गया, साइकॉन टाइप भी क्लियर हो गया। यस, चले नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट देखो अब नेक्स्ट, अब तीसरा टाइप आता है कौन सा? Leucon type. Leucon type, leucon type में क्या था? और ज्यादा फोल्डिंग्स थी, more foldings are there, more foldings are there. More foldings के कारण ये ऐसे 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 फोल्ड हो गया, ये यहाँ पे ऐसे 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 फोल्ड हो गया। यहाँ पे जो स्पॉन्जोसील था, स्पॉन्जोसील वो क्या हो गया? गायब हो गया, लॉस्ट कर गया, और क्या बना लिया? एक कैनाल बना ली। एक क्या बना ली? कैनाल बना ली, जिसको कौन सी कैनाल बताया? एक्स करंट कैनाल बताया, एक्स करंट कैनाल बताया। बाकी तो पूरा सेम है, किसके जैसा? आ, साइकॉन जैसा, लेकिन बस यहाँ पे स्पॉन्जोसील की जगह ये पूरी कैनाल बन गई एक। ठीक है, यहाँ पे भी अब देखो कैसे होगा, इनकरेंट वाटर का, इनकरेंट वाटर किसके थ्रू? ऑस्टिया के थ्रू जाएगा। कहाँ पे जाएगा? सबसे पहले इनकरेंट कैनाल पे जाएगा, इनकरेंट कैनाल में जाएगा। इनकरेंट से कहाँ पे जाएगा? किसके थ्रू? प्रो, प्रोसोपाइल के थ्रू किसमें जाएगा? रेडियल में जाएगा। रेडियल से फिर कहाँ जाएगा? एपोपाइल से, एपोपाइल से किसमें जाएगा? अब यहाँ पे एक्स करंट में जाएगा, एक्स करंट कैनाल में जाएगा, और फिर एक्स करंट से कहाँ चला जाएगा? ऑस्कुलम से बाहर चला जाएगा, ऑस्कुलम से बाहर चला जाएगा। क्लियर है इतनी चीज? डन, ये बात समझ में आ गई? चलो एक बार आगे चल लेते हैं और क्वेश्चंस देख लेते हैं। ये इंट्रोडक्शन है, आप यही लिखा हुआ है सारा, मैं आपको दे दूंगी ये, आप ये सारा पढ़ लेना। ठीक है, नेक्स्ट हम क्वेश्चन पे मूव करते हैं। चलो जल्दी से, जल्दी जल्दी, बी क्विक, बी क्विक, सारे के सारे टॉपिक्स हमने ऐसे ही कवर करने हैं। ठीक है, हमने एक रिवीजन ले लिया, क्विक रिवीजन ले लिया पूरे फाइलम का। ठीक है, clear, okay, done done done, very nice. चलो अब हम मेरे को बताएंगे ये क्वेश्चन।
A chamber common to all types of canal system. एक चैम्बर है जिसमें सारे के सारे कैनाल सिस्टम जो स्पॉन्जेस हैं, all type of canal system of sponges is called paragastric cavity, radial chamber, excurrent या इनकरेंट। वो बताओ, वो कैनाल सिस्टम बताओ जो हर स्पॉन्ज में पाया जाता है। यस, साइकॉन, एस्कॉन और ल्यू, ल्यू, ल्यूकॉन में, तीनों में पाया जाता है। Radial canal, excurrent canal, incurrent canal या paragastric cavity. Yes, everybody in the chat box, फटाफट से इसका आंसर बताएंगे। अभी अभी तो बात करी है, अगर अभी अभी बात करी है तो आप आंसर भी बता सकते हो। यस, वो चैम्बर बताओ जो सारे कैनाल सिस्टम के लिए कॉमन है, सर, मतलब all type of canal system of sponges जिस जिसमें पाया जाता है। Yes, very nice Banke Bihari, very good. Paragastric cavity, मैंने आपको बताया था स्पॉन्जोसील तो हर किसी में ही पाया जा रहा है, बस लास्ट वाले में जो स्पॉन्जोसील है वो रिड्यूस्ड हो गया और उसने उस रिड्यूस्ड स्पॉन्ज को क्या बना लिया, एक्सकरेंट बना लिया। अदरवाइज स्पॉन्जोसील तो वहां प्रेजेंट ही है, ठीक है, वो रिड्यूस्ड हो गया, बस लॉस कर गया, थोड़ा थोड़ा छोटा हो गया, ठीक है। तो A is correct, very nice, paragastric cavity is correct. Next, which one is not typical to all porifers? कौन सा, कौन सा एक सभी पोरीफेरर में विशिष्ट नहीं है? Perforated body, choanocyte, system of pores and canals या स्पॉन्जिन फाइबर्स। अजू हेलो बेटा, how are you? Okay, how are you, how are you बेटा? चलो, okay, very nice, very good, it's helps you a lot. चलो नेक्स्ट बताओ, ऑल पॉरीफेरेंस के लिए सब पॉरीफेरा के पास कौन सी एक प्रॉपर्टी नहीं है जो सिमिलर, मतलब सब पे नहीं होती? तो परफोरेटेड बॉडी तो सब में होती है, सबके पास पोर्स प्रेजेंट है, ऑस्टिया तो सबके पास प्रेजेंट है, कोएनोसाइट्स भी सबके पास प्रेजेंट है, क्योंकि बाहर वाली लेयर को, अंदर वाली, सॉरी, अंदर वाली लेयर को क्या कह रहे हैं, कोएनोडर्म। कोएनोडर्म इंटरनल लेयर है और इंटरनल लेयर में कोएनोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं, फ्लैजिलेटेड सेल्स प्रेजेंट होते हैं। System of pores and canals, pores भी प्रेजेंट है और कैनाल्स भी प्रेजेंट है, लेकिन सब में स्पॉन्जिन फाइबर तो नहीं प्रेजेंट था, किसी में कैलकेरियस भी है, किसी में सिलेशियस भी है, तो सब में स्पॉन्जिन फाइबर नहीं प्रेजेंट। तो डी जो है वो करेक्ट ऑप्शन है।
क्लियर है? क्लियर है? चले आगे, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Yes, very nice, D is correct, very good Purnima, very nice. Deepak Tanwar, skill tech, very good बेटा। Julie very good, Nikita very good, very nice. Nisha very good, Shivangi Tiwari very good, very nice. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is a member of phylum Porifera? इनमें से कौन से पोरीफेरा मेंबर के फाइलम है? साइकॉन, ल्यूकोसोलेनिया, स्पॉन्जिलिया या ऑल ऑफ देम? यस, फटाफट। All skill tech, very good, very nice. तो सारे के सारे किसके मेंबर्स हैं? पोरीफेरा के मेंबर हैं। Very nice, very good Nikita, Nikita, Nisha, Banke Bihari, Sudha, Nisha, very nice, very good, very nice. चलो, ये सिर्फ एक फ्रेश वाटर है, बाकी कौन से है? मेरीन वाटर है, ठीक है। चलो next, evolution of Porifera from protozoa. Protozoa से जो इवोल्यूशन हुआ है किसका? पोरीफेरा का, वो किसका एविडेंस है? किस, कौन से ऐसे, अ, उसका विकास है जो ये बताता है कि पोरीफेरा प्रोटोजोअन से पोरीफेरा का इवोल्यूशन हुआ है? यूग्लीना, क्लेमाडोडोमोनास, वॉल्वॉक्स या पैरामीशियम? यस, बी क्विक, कौन बताएगा इसका answer? Leucosolenia, Calcearia, Sycon, yes, okay, Spongilla, Desmosome, yes, very nice, Demospongiae. चलो next, evolution of Porifera from protozoan is evidence by the animal like, कह रहे हैं paramecium, no, what is the correct option? What is the correct option? Euglena होगा, यूग्लीना होगा कि वॉल्वॉक्स होगा? यूग्लीना भी हो सकता है और वॉल्वॉक्स भी हो सकता है। अगर आपसे कनेक्टिव लिंक पूछा जाता तो यूग्लीना होता, लेकिन यहाँ पे इवोल्यूशन पूछा गया है इसलिए वॉल्वॉक्स होगा, ठीक है, वॉल्वॉक्स होगा। कनेक्टिव लिंक है बेटा, ठीक है। चलो next, Amphiblastula and parenchymal, uh, and parenchyma larval stage are found in coelenterate, platyhelminths, porifera या none of these? हाँ, प्रोटोस्पॉन्जिया, प्रोटोस्पॉन्जिया दोनों के बीच में एक लिंक है, ठीक है, यस। चलो नेक्स्ट, प्रोटीरोस्पॉन्जिया, यस।
चलो ये कैसे, प्रो, जो प्रोटीरोस्पोरेंजिया है वो कॉलोनी फॉर्म करते हैं, कॉलोनी बिल्कुल रिजेम्बलेंस देते हैं किससे, रिजेंबल करते हैं स्पॉन्जेस से, क्योंकि यहाँ पे भी क्वानोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर है सी, पोरीफेरा। वेरी नाइस। पोरीफेरा में आपने देखा एम्फीब्लास्टुला होता है, पेरेन्काइमुला होता है, और तीसरा कौन सा होता है, सीलोब्लास्टुला होता है। ठीक है, चलो Porifera is correct. Now next, feeding in sponges take place through choanocytes, nurse cell, ostia, osculum. क्या पूछा गया आपसे? आपसे पूछा, ओहो, आपसे पूछा गया है जो फीडिंग स्पॉन्जेस में होता है किसके थ्रू होता है? अभी मैंने आपको बताया डाइजेशन में कौन हेल्प करता है, कौन हेल्प करता है डाइजेशन में? क्वानोसाइट्स और दूसरे एमीबोसाइट्स। तो यहाँ पे क्या ऑप्शन दे रखा है, क्वानोसाइट्स। स्पॉन्जेस में फीडिंग किसके द्वारा होता है? क्वानोसाइट्स। नर्स सेल नहीं बेटा, नर्स सेल कहाँ पढ़ा था? ठीक है, नर्स सेल की बात हुई थी, ए होगा। हर जगह फीडिंग नर्स ही थोड़ी कराएगी, है ना। Sponges free living larva is called veliger, trochophore, parenchyma, bi, bipinnaria. कौन सा फ्री स्विमिंग लार्वा पूछा है? Free swimming larva, free swimming larva कौन सा है? पेरेन्काइमुला। कौन है? पेरेन्काइमुला। क्या बोला? Nurse cell in Porifera help in digestion. Wait, मैंने आपको बोला था कॉलर सेल क्या करते हैं? फूड को ट्रैप करते हैं बेटा, फूड को ट्रैप करते हैं। कॉलर सेल्स और कोआनोसाइट्स क्या करते हैं? फूड को ट्रैप करते हैं, ठीक है, ताकि वो पिनाकोसाइट्स को दे सके और वहां पे इंटरसेलुलर डाइजेशन हो सके, एमीबोसाइट्स वहां प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। चलो, parenchyma is correct, very nice, very good. Now next, the most distinct character of sponge is presence of choanocytes, unicellular, marine या असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सबसे डिस्टिंक्ट फीचर क्या है? डिस्टिंक्ट क्या लग रहा है आपको? अभी तक कहीं पे नहीं देखा डिस्टिंक्ट फीचर। यूनिसेलुलर तो और भी हो सकते हैं, मेराइन तो और भी हो सकते हैं, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो और भी कर सकते हैं, लेकिन प्रेजेंस ऑफ क्वानोसाइट्स और कहीं नहीं देखने को मिलेंगे, सिर्फ यहीं पे ही देखने को मिलेंगे, ठीक है, क्लियर है। जो क्वानोडर्म क्या करते हैं, लाइनिंग फॉर्म करते हैं, कौन सी? इनरमोस्ट।
चलो next, canal system is characteristic of hydra, sponge, sea anemone या सी अर्चिन। किसमें देखने को मिलता है कैनाल सिस्टम? क्या बातें हो रही है ये? हाइड्रा कि स्पॉन्ज? अच्छा वो अभी क्वानोसाइट्स का आंसर दे रहे हैं। ओके ओके, थोड़ी लेट चल रहे हैं, थोड़ी क्या चल रहे हैं? बी, यस स्पॉन्ज। चलो next, fresh water sponges are also grouped in Calcarea, Heterocoelia, Demospongia या ट्रेचिनेलिडा। बेटा क्या करेगा मेरी एज जान के, क्या करोगे बेटा, बता तो सही क्या करोगे, बताओ तो पहले क्या करोगे? डेस्मोस्पॉन्जिया, यस वेरी नाइस। तो डेस्मोस्पॉन्जिया क्या है? एक fresh water, fresh water sponge है। देखो क्या करोगे बताओ तो क्या करोगे? Next, Venus flower basket is the name of dried skeleton of, किसको कहते हैं Venus flower basket? Euspongia, Euplectella, Spongilla या ल्यूकोसोलेनिया, किसको कहते हैं वीनस फ्लावर बास्केट? सारे क्वेश्चन वही आ रहे हैं जो हमने पढ़ लिया है, है ना, वही आ रहे हैं ना? क्या किसको कहते हैं? Yes, Venus flower basket commensalism में रहता है, किसके साथ? श्रिम्प के साथ। यूप्लैक्टेला, वेरी नाइस, क्या है? यूप्लैक्टेला, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट देखो, इन ल्यूकोसोलेनिया, ल्यूकोसोलेनिया में जो डाइजेशन है वो कहाँ पे होता है? पैरागैस्ट्रिक कैविटी में, स्टमक में, ऑस्कुलम में या फूड वैक्यूल्स में? ल्यूकोसोलेनिया में जो डाइजेशन हो रहा है वो कहाँ पे होता है? डाइजेशन कहाँ पे होता है जल्दी बताओ। फूड वैक्यूल में, ठीक है, फूड वैक्यूल में। चलो नेक्स्ट।
कोई बात नहीं, क्यों लड़ रहे हो, क्यों लड़ रहे हो, क्यों क्यों बताओ तो, किस लिए? कोई है इसका कोई निष्कर्ष निकलेगा? Parenchyma is the larva of hydra, Ascaris, Pheretima या ल्यूकोसोलेनिया? यस, फटाफट बताओ। ल्यूकोसोलेनिया, वेरी नाइस। पैरेन्काइमा कैसा होता है? फ्री स्विमिंग लार्वा होता है, free swimming larva. Sponges are, sponges कैसे होते हैं? सेसाइल होते हैं, प्लैंक, प्लैंक्टोनिक होते हैं, फ्री स्विमिंग होते हैं या पेलाजिक होते हैं? बताओ। हाँ, नहीं देते हैं। Okay, sessile, sponges are sessile, ठीक है। हाँ मेरी तो हो गई है, हो गई, लेकिन ऐसे काम करोगे तो आपकी नहीं होगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट, जापान में कौन सा, कौन सा गिफ्ट देते हैं? यस, कौन सा गिफ्ट देते हैं? हेलोनेमा, यूप्लैक्टेला, ते, टेथिया या यूको, ल्यूकोसोलेनिया? चलो Euplectella, very nice, Euplectella is correct. हमें तो, हमें अपना क्या कराना है, मुझे, मैं जो टारगेट लेके आई हूँ वो मुझे कंप्लीट कराना है कि मैं आपको आज पोरीफेरा कंप्लीट करा दूँगी विद क्वेश्चन, ठीक है, ठीक है। चलो, water currents in Leucosolenia are produced by, water currents Leucosolenia में किसके द्वारा प्रोड्यूस होते हैं? क्वानोसाइट्स, पिनाकोसाइट्स, आर्चियोसाइट्स, थीसोसाइट्स। कोई बात नहीं, डोंट फाइट। चलो let's, let's come to the next question. Water currents in Leucosolenia are produced by, किसके द्वारा प्रोड्यूस्ड होता है बेटा? Are produced by choanocytes.
अंदर वाली है ना, अंदर वाली लेयर में वाटर करेंट्स प्रोड्यूस होते हैं। आर्चियोसाइट्स कौन लिख रहा है? ये तो मैंने आपको किसमें बताया था? सेक्स सेल्स में बताया था। स्टीजोसाइट फूड रिजर्व, फूड रिजर्व, ये यहाँ तो ऑस्टिया प्रेजेंट होता है, ऑस्टिया प्रेजेंट होता है, यहाँ करेंट्स प्रेजेंट होते हैं, वाटर करेंट्स, और ये सेक्स सेल प्रोड्यूस करता है, सेक्स सेल को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। चलो अब लास्ट के टू क्वेश्चंस बचे हैं, और लास्ट के टू क्वेश्चंस आपके क्या हैं? होमवर्क। क्या है लास्ट के क्वेश्चंस आपके? होमवर्क। मैम ने आंसर तो दिखाई दिया, ठीक है। तो see you guys tomorrow, bye bye, take care, have a nice day. अब क्या करेंगे नेक्स्ट क्लास में? नाइडेरियंस पढ़ेंगे और उसके क्वेश्चन करेंगे। तो पोरीफेरा से कोई क्वेश्चन आएगा तो नहीं छूटेगा ना? क्या पूछ रहे हो? अगर पोरीफेरा से कोई क्वेश्चन आएगा तो नहीं गलत होगा, है ना? चलो होमवर्क ले लो थोड़ा सा, और कल हम नाइडेरियंस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। चलो okay, bye bye, take care, see you guys tomorrow, have a nice day, bye bye.